हेलो स्टूडेंट्स, आज की हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं multiple effect Evaporator के बारे में। Multiple effect Evaporator, इसको हम लोग अंडरस्टैंड करने के लिए ट्रिपल इफेक्ट Evaporator का इस्तेमाल करेंगे, जिसमें हमने पैरेलल फीड अरेंजमेंट्स कर रखे हैं कि हमारे पास तीन सिंपल वर्टिकल इवेपोरेटर्स हैं। Evaporator का इस्तेमाल हम क्यों करते हैं, सिंपल सी बात समझें तो Evaporator का इस्तेमाल हम इवेपोरेशन के लिए करते हैं। और इवेपोरेशन हमें क्यों करना होता है, किसी भी डाइल्यूटेड लिक्विड को अगर हमें वो लिक्विड कंसनट्रेटेड फॉर्म में चाहिए तो कंसनट्रेटेड लिक्विड ऑब्टेन करने के लिए हम इवेपोरेटर्स का इस्तेमाल करते हैं, जिसके अंदर हम इवेपोरेशन प्रोसेस करके उस लिक्विड को कंसनट्रेटेड फॉर्म में रिसीव करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए आपके पास सॉल्ट का सोल्यूशन है, आप उस सॉल्ट सोल्यूशन को कंसनट्रेटेड फॉर्म में रिसीव करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, उस सॉल्ट सोल्यूशन में जो सॉल्वेंट है उसे इवेपोरेट करें, करने के लिए किसी Evaporator का इस्तेमाल करेंगे। तो multiple effect Evaporator आपका बेस्ट सूटेड है सॉल्ट सोल्यूशंस को सॉल्ट सॉल्यूशंस को कंसनट्रेटेड फॉर्म में रिसीव करने के लिए। तो हम आज की इस वीडियो में यही सीखेंगे कि इस multiple effect Evaporator का हम एप्लीकेशन कैसे करते हैं, इसका कंस्ट्रक्शन कैसे बनाया गया है, इसकी वर्किंग क्या है, ये किस प्रिंसिपल पर काम करता है और इसकी इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू को हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, multiple effect evaporator as the name suggest, इसके अंदर multiple effect produce होते हैं, ठीक है। Evaporator है तो इसका काम होगा इवेपोरेशन करने का। तो इसमें क्या किया जाता है, तीन आपके सिंपल वर्टिकल इवेपोरेटर्स को आप पैरेलल फीड में अरेंजमेंट करते हैं। और इस अरेंजमेंट को समझने के लिए आप देखिएगा, ये आपके पास एक सिंपल सा एक स्टील का बना हुआ एक हॉलो सिलेंड्रिकल शेप का एक Evaporator है, या कहें सिलेंड्रिकल शेप का एक छोटा सा वेसल है, जिसके अंदर आपका वर्टिकल ट्यूब्स लगी रहती हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका एक ये, अ, इनलेट है, ये स्टीम के लिए है। यहाँ पर आपका जो इनलेट है ये आपका फीड का इनलेट है। फीड किसे कहेंगे, the liquid which need to be evaporated is called feed. तो यहाँ से आप फीड को इंट्रोड्यूस कराते हैं। ये वाला जो स्पेस है आपको दिख रहा होगा, ये वेपर हेड है, यहाँ पर वेपर प्रोड्यूस होगी। जो आप यहाँ से स्टीम देंगे वो स्टीम क्या करेगा, इसके अंदर आपने जो फीड डाला है ये फीड आपका जाएगा यहाँ, इस वाले मार्क तक आपने अपने फीड को फिर फिल करना है। तो आपका लिक्विड यहाँ भरेगा, let me draw, यहाँ पर आपका लिक्विड ड्रॉ कर, यहाँ पर आपका लिक्विड रहेगा और ये लिक्विड में आपकी ये वर्टिकल ट्यूब जो है वो आपका इमर्स्ड काइंड ऑफ रहेंगी। तब जब आप यहाँ से स्टीम इसको पास करेंगे तो ये स्टीम आपके इस लिक्विड को क्या करेगा, बॉईल करेगा और उसको latent heat of vaporisation provide करेगा। तो यहाँ का लिक्विड क्या करेगा, अपने आप को लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन की मदद से वेपर्स में कन्वर्ट करेगा और ये वेपर्स जाएंगी आपकी वेपर हेड में, ठीक है। उसके बाद आप देखिए ये आपकी वेपर्स क्या करेंगे, ये वेपर्स का कनेक्शन हमने कर रखा है हमारे सेकंड Evaporator के साथ। तो आपके सेकंड Evaporator के लिए जो सोर्स ऑफ हीट का काम करने वाली है वो इस फर्स्ट Evaporator से प्रोड्यूस्ड वेपर्स करने वाली हैं। इस Evaporator में आपका वेपर्स प्रोड्यूस हुई हैं, ये वेपर्स आपका कनेक्ट की जा रही हैं आपके सेकेंड Evaporator के पास। तो सेकेंड Evaporator पे आपका, सेकेंड Evaporator के आपका इस वाले सेक्शन में आपका स्टीम पास होगी, ये वाली वेपर पास होगी और वो यहाँ प्रेजेंट आपका जो फीड है उसको वो बॉईल करेगी, ठीक है। फिर ये वाला लिक्विड बॉईल होगा और आपका उस लिक्विड की क्या बनेंगी, वेपर्स बनेंगी। वो वेपर्स आपका पास करेंगी आपका थर्ड Evaporator को और थर्ड Evaporator के लिक्विड को वो क्या करेंगी, हीट करेंगी, ठीक है। ये इसका एक बेसिक फंक्शन है। थोड़ा सा अब इसको अंडरस्टैंड करने से पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ, यहाँ पर ये जो तीनों इवेपोरेटर्स हैं इनमें आप शुरुआती काम कैसे करते हैं। इन तीनों इवेपोरेटर्स को आपने क्या कर लिया, सबसे पहले आपने पैरेलली इनको अरेंज कर लिया और इनको आपने इसको और इसको और इसको इसको आपने तीनों को आपस में आपने इनको जोड़ दिया। आपका जो तीसरा Evaporator है आप देख सकते हैं, इसको आपने लास्ट में वैक्यूम के साथ कनेक्ट कर रखा है। सबसे पहले क्या करेंगे, ये तीनों के तीनों जो आपके एपरेटस हैं ये शुरुआती दौर पे जब आपने स्टीम अंदर सप्लाई नहीं की है, ये आपका काफ़ी रूम टेम्परेचर पर रहते हैं, यानी कि they are at basically room temperature और एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर आपकी ये डिवाइसेस रहती हैं। आप क्या करते हैं, तीनों के वेंट्स को, ये आपका पहला वेंट है we one, ये आपका सेकंड Evaporator का वेंट है we to, ये आपके थर्ड Evaporator का वेंट है we three. आप इन तीनों वेंट्स को ओपन कर देंगे, ठीक है। इन तीनों वेंट्स को ओपन कर देंगे और यहाँ से आप वैक्यूम चलाएँगे। तो वैक्यूम से क्या होगा, इन तीनों Evaporator के अंदर प्रेजेंट जो कोल्ड एयर होगी वो आपका एग्जिट कर जाएगी। कोल्ड एयर एग्जिट हमने क्यों करी है, क्योंकि जब हम यहाँ से स्टीम देंगे, स्टीम हम दे रहे हैं as a source of heat, अंदर जो लिक्विड बन रहा, ये अंदर जो हमने लिक्विड भरा है जिसको हमने गर्म करके उसको इवेपोरेट करना है, उसको हमने कंसंट्रेट करना है, उस लिक्विड को हीट करने के लिए हमने स्टीम को as a heating medium use किया है। तो हम क्या चाहते हैं कि ये स्टीम जब अंदर जाए तो उसकी हीटिंग एफिशिएंसी मेंटेन रहे। उसकी हीटिंग एफिशिएंसी मेंटेन कब रहेगी, जब वो अंदर प्रेजेंट एयर को अपनी हीट ट्रांसफ़र ना करके डायरेक्ट इसके अंदर प्रेजेंट आपके लिक्विड को ही हीट जो है वो ट्रांसफ़र करे। तो हम क्या करेंगे, मेक श्योर करेंगे कि इस इक्विपमेंट्स के अंदर प्रेजेंट आपकी जो कोल्ड एयर है वो आपका यहाँ से एग्जिट कर जाए। तो तीनों vents V one, V two and V three इनको हम ओपन कर देंगे, वैक्यूम ऑन करेंगे। इन तीनों के अंदर प्रेजेंट आपकी जो इनिशियल एयर होगी, कूल एयर होगी, वो आपका यहाँ से एग्जिट हो जाएगी। फिर हम वैक्यूम बंद कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर हमने ये आप फर्स्ट Evaporator को देखेंगे, यहाँ पर सी वन आपका लगा हुआ है, ये कंडेंसेट के लिए लगा हुआ है वेंट, ये भी आपका क्लोज है। ये सी टू है, ये आपका सेकंड Evaporator के कंडेंसेट का आउटलेट है, ये आपका सी थ्री, ये थर्ड Evaporator के कंडेंसेट का आउटलेट है। यहाँ बॉटम पर हम प्रोडक्ट को एक्सट्रैक्ट करते हैं, this is the bottom outlet for E from, from the each evaporator, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, देखिए ये आपकी इसकी जनरल स्ट्रक्चर था। अब आप इसको स्टार्ट करते हैं, इसकी वर्किंग कैसे होती है। सो, इसकी वर्किंग कैसे होती है, सबसे पहले आप अपने इस फर्स्ट Evaporator के अंदर एक हॉट सैचुरेटेड सोल्यूशन डालते हैं अपने फीड का, मतलब जिस लिक्विड को आपने बॉईल करना है उसको डायरेक्टली आप क्या करेंगे, अपने फर्स्ट Evaporator में, सेकेंड Evaporator में और थर्ड Evaporator में, तीनों ही इवेपोरेटर्स में आप अपने इस फीड को इंट्रोड्यूस कराएँगे। याद रहे ये फीड हमारा कैसा होता है, ऑलरेडी हॉट और सैचुरेटेड रहता है, ठीक है। ये आपका अपने बॉइलिंग पॉइंट को बहुत जल्दी रिसीव कर जाएगा जब आप इसको अपने इन इवेपोरेटर्स में डालोगे। तो आपने अपने फीड को इंट्रोड्यूस करा अप टू this mark, यहाँ तक आपने अपने फीड को भरना है इन ईच फीड कंपार्टमेंट, तीनों में आपने उसको भर दिया। अब आप क्या करेंगे, अब आप अपना फर्स्ट Evaporator जो है उसमें आप स्टीम के वेंट को खोलकर स्टीम की सप्लाई देंगे। ये स्टीम क्या करेगा, इसके अंदर प्रेजेंट आपका जो हॉट सैचुरेटेड फीड है वो उसके टेम्परेचर को इंक्रीज करेगा by transferring it heat to the liquid. तो वो अपनी हीट क्या करेगा, ये ट्यूब्स हमने क्यों रखी हुई है, ये ट्यूब्स क्या है, ये मेटेलिक ट्यूब्स हैं जो आपका अच्छी थर्मल कंडक्टिविटी शो करती हैं। तो जब आप स्टीम इनके अंदर सप्लाई करेंगे तो स्टीम से आने वाली जो हीट है वो आपका कंडक्शन मेथड के थ्रू इन ट्यूब्स पर जाएगी और वो ट्यूब्स जिस लिक्विड में इमर्स्ड है उस लिक्विड को कंडक्शन और कन्वेक्शन मेथड के थ्रू अपनी हीट ट्रांसफ़र करेगा। रिजल्टेंट इस लिक्विड का टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर इतना बढ़ जाएगा कि आपका ये लिक्विड बॉयल होना शुरू कर देगा और लिक्विड बॉयल होते होते वेपराइजेशन स्टेट में जाएगा और यहाँ पर वेपर्स बननी शुरू हो जाएंगी। बहुत सारी वेपर्स यहाँ पर आपको नजर आएंगी। अब चूंकि वेपर आपका लाइटर होती है, उनकी डेंसिटी आपका कम होती है, तो वो आपका ऊपर चढ़ना शुरू करेंगी, इस वेपर हेड में पहुँचेंगी। वेपर स्पेस में पहुँचने के बाद आपने कुछ ऐसा अरेंजमेंट कर रखा है कि आपका ये वेपर्स आपका as a source of heating medium work करेंगी आपके सेकेंड Evaporator में प्रेजेंट लिक्विड के लिए। चूँकि यहाँ पर भी आपने जो फीड भरा था वो आपका हॉट था, सैचुरेटेड था, तो आपका ये वाला जो लिक्विड है आपका ये इस फर्स्ट कंपार्टमेंट से आने वाली वेपर्स की मदद से हीट होना शुरू कर देगा और इसको लेटेंट हीट, हीट ऑफ वेपराइजेशन आपका मिलेगी और यहाँ पे प्रेजेंट आपका जो लिक्विड है वो भी आपका वेपराइज होना शुरू करेगा और सेकेंड Evaporator के वेपर हेड में भी नंबर ऑफ वेपर्स प्रोड्यूस होने लगेंगी। फिर ये वेपर आपका सप्लाई की जाएंगी टू the third Evaporator और थर्ड Evaporator में प्रेजेंट आपका लिक्विड जो है वो आपका इस सेकेंड Evaporator से आने वाली वेपर की मदद से क्या करेगा, हीटेड अप होगा। तो यहाँ से जो वेपर्स आ रही थी they will act as a heating medium for the second Evaporator का लिक्विड और सेकेंड Evaporator से आने वाली वेपर्स जो काम करेंगी वो करेंगी आपका थर्ड Evaporator के प्रेज-, के अंदर प्रेजेंट लिक्विड को गर्म करने के लिए, ठीक है। और उसके बाद आपका ये प्रोसेस आपका तीनों में चलता रहेगा। अब हमें क्या ध्यान रखना होता है, देखिए जैसे जैसे आपका स्टीम आप यहाँ सप्लाई कर रहे हैं, कंटिन्यूस सप्लाई आपकी स्टीम की बनी रहती है, तो कंटिन्यूस सप्लाई ऑफ स्टीम देने से क्या होगा, एक टाइम आएगा कि आपका फर्स्ट Evaporator का सारा का सारा लिक्विड क्या हो जाएगा, वेपराइज हो जाएगा। अब यहाँ अगर ये सारा लिक्विड वेपराइज हो गया तो सेकेंड Evaporator में आपका सोर्स ऑफ हीटिंग मीडियम नहीं रहेगा एंड सब्सिक्वेंटली थर्ड वाले में भी नहीं रहेगा, तो हीटिंग इफेक्ट आपका मल्टीप्लाई नहीं हो पा रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो आप क्या करते हैं, आप यहाँ से, अ, फीड को फिर से रिफिल करते हैं अप टू this mark. आप मेक श्योर करेंगे कि मेरा फीड जो है वो इस मार्क तक का मेंटेन होता रहे। अगर आप देख रहे हैं कि लिक्विड थोड़ा कम हो गया है, बॉइलिंग लिक्विड नहीं बचा हुआ है, तो आप यहाँ से फर्दर उसको सप्लाई करेंगे। अब इस multiple effect Evaporator में हो क्या रहा है, देखिए इसमें हमारे लिए ये अरेंजमेंट जो है हमारे लिए ये बड़ा फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसमें हम हीटिंग सोर्स के लिए सिर्फ शुरुआती दौर पर ही हमने स्टीम को यूज़ किया है। फिर आपका फर्स्ट जनरेटर में जनरे फर्स्ट Evaporator में जनरेटेड वेपर काम कर रही है सेकंड Evaporator के लिक्विड को वेपराइज करने के लिए, और सेकंड Evaporator की स्टीम वेपर्स काम कर रही है थर्ड Evaporator के लिक्विड को इवेपोरेट करने के लिए। तो यहाँ पर आपका जो इफेक्ट है that is called triple effect, वो मल्टीप्लाई होता जा रहा है और हमारा हमको जो हीटिंग एफिशिएंसी है वो बहुत अच्छी देखने को मिल रही है और हमारा यहाँ पे जो इवेपोरेशन है वो बहुत फास्ट भी हमारा हो रहा है। अब क्या होगा, जैसे आपका स्टीम इस अंदर बॉइलिंग लिक्विड को अपनी हीट ट्रांसफ़र करेगी तो स्टीम क्या होगी, कंडेंसेट होगी, ठीक है। जब वो कंडेंसेट होगी तो कंडेंसेट आपका यहाँ पे जमा होगा। आप ये वाला जो कंडेंसेट का वेंट है इसे खोलेंगे और यहाँ से आप कंडेंसेट को बाहर निकालेंगे। ऐसा ही यहाँ पर भी होगा, यहाँ जो आपका वेपर आ रही थी वो अपनी स्टीम देगी आपका, वो अपनी हीट पास करेगी इस लिक्विड को, तो वो खुद क्या हो जाएगी, वो वेपर ठंडी हो जाएगी, वो वेपर ठंडी हो जाएगी तो वो नीचे अपना कंडेंसेट बनाएगी। स्टीम हमेशा जब ठंडी होती है, आप लोगों को पता होगा, स्टीम जो है वो जब कूल होती है तो कूल होने पर वो आपका लिक्विफाई हो जाती है, वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती है, या कहें वो आपका कंडेंसेट बनाती है। तो आपको उस कंडेंसेट को वहाँ से निकालना ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि अगर आप कंडेंसेट को यहाँ से यहाँ से एलिमिनेट नहीं करेंगे तो इतने स्पेस पर किसको आना चाहिए, स्टीम को आना चाहिए। जितनी ज़्यादा इस स्टीम स्पेस के अंदर स्टीम रहेगी उतनी अच्छी हीटिंग होगी, उतना अच्छा आपका लिक्विड हीट करेगा, उतनी ज़्यादा वेपर्स बनेंगी, उतना अच्छा ही वेपोरेशन होगा। लेकिन अगर यहाँ पर स्टीम के ठंडे होने के बाद जो कंडेंसेट बनता है, अगर वो कंडेंसेट इतनी सारी जगह ले लेगा तो आपका जो नेक्स्ट स्टीम की सप्लाई आने वाली है उसको स्पेस नहीं मिलेगा यहाँ पे। तो lesser steam will actually affect the heating property. तो आप क्या करते हैं, आप कंडेंसेट को रिमूव करते रहते हैं पीरियोडिकली। ये तीनों के तीनों जो Evaporator हैं ये आपका बैलेंस में काम करते हैं, ठीक है। आपको ये ध्यान रखना है कि यहाँ से मेरी कंटिन्यूस सप्लाई होती रहे स्टीम की और मेरा फीड जो है वो आपका कंटिन्यूसली फिल रिफिल होता रहे। अगर यहाँ देख रहे हैं कि वॉल्यूम कम हो गया है तो यहाँ फिर से आपका फीड सप्लाई किया जाएगा और आपका फिर आप क्या देखेंगे, जब आप देखेंगे कि तीनों में, तीनों के तीनों मेरे जो वर्टिकल इवेपोरेटर्स रखे हुए हैं उनमें कंडेंसेट जो है आपका वो कंसंट्रेट हो रहा है, आपको दिख रहा है कि वो कंसंट्रेटेड फॉर्म में आ चुका है मेरा प्रोडक्ट, मेरा सोल्यूशन, मेरा लिक्विड सोल्यूशन। तो आप उस लिक्विड सोल्यूशन को यहाँ से ये वाले जो तीन वेंट्स हैं, प्रोडक्ट वाले वेंट्स, इनको आप ओपन करेंगे और इन तीनों में से अपने प्रोडक्ट को एक्सट्रैक्ट आउट कर लेंगे। तो बच्चों इस तरीके से आपका एक multiple effect Evaporator काम करता है and it is best suited for evaporating the salt solutions and to get them in a very concentrated form. So this is a basic for multiple effect evaporator. Now let's comes to the economy part of multiple effect evaporator. किसी भी Evaporator की economy अगर आपको निकालनी है कि उसकी लागत कितनी लगेगी तो वो डिपेंड किस पे करेगा, इसके लिए एक सिंपल फॉर्मूला है, कितनी आपने स्टीम सप्लाई की है और आपका कितनी उस स्टीम की मदद से आपका वेपर्स बन रही हैं, यही है। तो आप क्या करते हैं, number of units of vapours और number of units of steam का रेशियो निकालते हैं।
अब अगर आप सिंपल वर्टिकल का केस देखें तो सिंपल वर्टिकल Evaporator में अगर आपने one unit of steam pass करी है तो वन यूनिट ऑफ वेपर निकलेगी, डायरेक्ट रिलेशनशिप है, जितनी आप स्टीम देंगे उतनी ही आपकी वेपर बनेगी। तो यहाँ पर जो economy रहेगी आपके सिंपल टाइप के, सिंपल वर्टिकल Evaporator की, वो रहेगी आपका वन टाइम्स, ठीक है। लेकिन अगर आप एक multiple effect Evaporator की economy डिटरमाइन करते हैं तो ये आपका एन टाइम्स आती है। यहाँ देखिए ये एन टाइम्स निकल के आती है। कैसे? अगर आपने one unit of steam supply की है तो वन यूनिट ऑफ स्टीम जो है वो आपका N times of unit, N times of vapour produce करती है। यहाँ आप इस डायग्राम में देखिए, आपने यहाँ से मान लीजिए ten units of steam supply करी, आपने यहाँ पर से ten units of steam supply करी हैं। ये टेन स्टीम ऑफ यूनिट्स क्या कर रही हैं, यहाँ पर इसने व-, एक बार टेन टाइम्स ऑफ वेपर्स बनाई, फिर यहाँ पर जो टेन टाइम्स ऑफ वेपर गई उसने आपका यहाँ के लिक्विड को बॉईल करा, इस लिक्विड ने भी कुछ वेपर्स बनाई, ठीक है। यहाँ पर आपका देखिए मल्टीप्लाई हो गई नंबर ऑफ वेपर्स प्रोड्यूस्ड। फिर ये वाली वेपर ने यहाँ पास करके यहाँ वाले लिक्विड को गर्म किया, उसको ही latent heat of vaporisation provide करी, यहाँ का लिक्विड भी वेपराइज होने लगा, ठीक है। तो यहाँ पर और खूब सारी वेपर्स बनने लगी। तो आप देखिए फर्स्ट सेकंड थर्ड Evaporator तक जाने जाने तक जो नंबर ऑफ वेपर्स हैं उनका नंबर जो है वो मल्टीप्लाई होता जा रहा है। यानी कि आपने X amount of steam supply करी तो यहाँ पर N X amount of ultimately आपका वैक्यूम, अ, वेपर्स प्रोड्यूस होती हैं। तो अब देखिए जितनी ज़्यादा आपका वेपर प्रोड्यूस हो रही हैं that means आपकी उस Evaporator की जो economy है वो उतनी बढ़िया है, ठीक है, उतना अच्छा आपका वो रिजल्ट आपको ला के दे रही है और economy वाइज भी वो आपको बेनिफिट दे रही है। So this was all about the economy of multiple evaporator and the basic principle and structure and function of the multiple evaporator. I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आप लोगों को कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट सेक्शंस में कमेंट्स कर सकते हैं और आप मुझसे पूछ सकते हैं जो भी आपको डाउट्स हैं। Thanks for watching this video.